सिर्फ सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होता, इस घंटे को दबाएं मेरे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my help care YouTube channel पे। दोस्तों ये प्रोडक्ट मैंने इंटरनेट से मंगाया था, अमेजन और फ्लिपकार्ट से नहीं मंगाया था, कोई ऐसे अननोन वेबसाइट था वहाँ से मंगाया था। तो यहाँ पे ये जो चीज़ है ये Windows 7 का 32 बिट और 64 बिट का operating system है दोस्तों। ये मुझे बहुत सस्ते में मिल गया था, शायद दो तीन महीना पहले मैं, मैं मंगाया था, ये शायद 500-600 के आसपास में मुझे मिल गया था। तो ये देखिए 32 बिट और 64 बिट का है। इसमें खासियत ये है दोस्तों कि इसमें किस तरह का की का कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो डीवीडी है दोस्तों, इसको आपको कुछ करना नहीं है, डायरेक्टली आप इसे अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको किसी तरह का कोई product key का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो इसे मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं दोस्तों। ये जो पूरा का पूरा फाइल है मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं ताकि आप लोगों को पैसे खर्च ना करना पड़े और आप भी अपने कंप्यूटर में Windows 7 इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने क्या किया हूँ दोस्तों कि इस Windows 7 का iso फाइल बनाया हूँ और iso फाइल बना के अपने क्लाउड स्टोरेज में रख लिया हूँ और वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ ताकि आप इसे आसानी से यूज़ कर सकें। आपको किस तरह का कोई इसमें product key का ज़रूरत नहीं है, सब कुछ एकदम से फ्री है। आप बस इसे डालिए और यूज़ कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको कोई product key का ज़रूरत नहीं है, मेरा विश्वास कीजिए। चलिए ये तो चीज़ हो गया, कुछ और भी चीज़ें बगल में पड़ा हुआ है, ये भी आप लोग देख लीजिए फटाफट। ये दोस्तों आईबॉल कंपनी का मिनी यूएसबी एडेप्टर है, वायरलेस मिनी यूएसबी एडेप्टर, इसका ये ड्राइवर है, तो ये भी मेरे पास पड़ा हुआ है। और ये दोस्तों इप्सन एल तीन सौ अस्सी का ये ड्राइवर है, ये भी मेरे पास पड़ा हुआ है, इसका कोई यूज़ नहीं है। नेट प्रोटेक्टर है, मैं इसे यूज़ किया था कुछ दिन, अच्छा काम करता था, लेकिन फिर बाद में मुझे इरिटेशन होने लगा तो इसे भी यूज़ नहीं करता हूँ, ये भी पड़ा हुआ है। ये साथ में एक्सपोर्ट का डिक्शनरी वाला एक कैसेट है, सीडी है दोस्तों, तो इसे यूज़ करता हूँ, ये भी है पड़ा हुआ। बस इतना सारा मेरे पास है, सब डीवीडीज़ हैं जो कि यूज़, यूज़ होता है, कभी नहीं भी होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा यूज़ मैं इसका करता हूँ, आप लोगों के साथ शेयर भी करता हूँ। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि कैसे इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही है दोस्तों Windows 7 full version का iso फाइल। मैंने उस डिस्क का iso फाइल बना दिया हूँ और अपने क्लाउड ड्राइव में जो कि मेगा डॉट एन जेड में रख लिया हूँ। तो इसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ, इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने pen drive में bootable बना लीजिएगा इसे और आप अपने कंप्यूटर को फॉर्मेट कर लीजिएगा। Windows 7 आपके कंप्यूटर में पूरी तरह से काम करेगा, इसमें किसी तरह का कोई भी की का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों इसको मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, मैं यहाँ से गेट लिंक लेता हूँ और इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से एक नया पेज में ओपन हो जाएगा और यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए three point seven three G B का है, डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा तो आपका देखिए ऊपर में इस तरह से डाउनलोड होने लगेगा। यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा फाइल है तो इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पे इनिशियलाइजिंग हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल मैं इसे पॉज कर देता हूँ। और दोस्तों डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद bootable अगर आपको नहीं बनाने आता pen drive तो उसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहाँ से उस वीडियो को देख लीजिए और उसके बाद bootable बनाना सीख लीजिए और अपने कंप्यूटर को फॉर्मेट कर लीजिएगा। तो यही था दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनका भी कुछ मदद हो जाए। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। Thank you, धन्यवाद।